Hello and welcome to my channel web study. इस वीडियो में हम वर्क एंड टाइम के आगे की क्वेश्चंस करेंगे। जैसे कि आपको पता है कि अभी तक हमने ऑलरेडी 29 क्वेश्चंस तक कर लिए हैं। अगर आपने कोई भी वीडियो मिस करी है तो वो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप वहाँ से जाके पूरी वीडियोस चेक कर सकते हैं। ऑल्सो मैंने काफ़ी चैप्टर्स अभी तक कवर करा लिए हैं, तो आप वो भी चैप्टर्स देख सकते हैं। एंड अगर आपको कोई भी ऐसा चैप्टर लगता है जिसकी मैंने सारी क्वेश्चंस नहीं डाले तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं, मैं उसके बाकी वीडियोस भी बना दूंगी। जस्ट बिकॉज बाकी बच्चे बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट कर रहे थे कि नेक्स्ट चैप्टर की बनाओ, इसीलिए मैंने चैप्टर स्विच करे हैं। तो स्टार्ट करते हैं। ऑल्सो अगर आपको किसी भी चैप्टर के एडवांस क्वेश्चंस के वीडियो सॉल्यूशन चाहिए तो आप मुझे मेल कर सकते हैं, वहाँ पर मैं आपको दे दूँगी। अब स्टार्ट करते हैं आगे के क्वेश्चन। अभी तक जैसा कि आपको पता है कि हमने ऑलरेडी ट्वेंटी नाइन तक कर लिया है, इस ट्वेंटी एट तक कर लिया है। इस वीडियो में हम ट्वेंटी नाइन्थ करेंगे, राइट। फॉर्मेट में थोड़ा चेंज है, मैनेज कर लेना, बिकॉज अभी क्योंकि मैं कहीं बाहर हूँ तो मैं इतने रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं है मेरे पास, इसीलिए मुझे इस टाइप से करना पड़ रहा है। बट मैं आपको एक्सप्लेन अच्छे से करूँगी क्वेश्चंस, ठीक है, और आंसर भी मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूँगी, उसमें कोई भी कमी नहीं आएगी। बट मैं ये अज्यूम करूँ कि आपके पास बुक है, ठीक है, और आपके पास सॉल्यूशंस हैं। इनकेस अगर आपके पास सॉल्यूशंस नहीं हैं, आप इस बुक के सॉल्यूशंस देखना चाहते हैं तो एंड में मैं आपको वो भी दिखाऊंगी, आप उसकी चिंता मत करें। बट पहले क्वेश्चंस को मेरे साथ अच्छे से पढ़ें और सॉल्यूशंस करते हैं। अगर आपको आता है तो आप पॉज करके खुद एक बार सॉल्यूशन कर सकते हैं और उसके बाद हम चेक कर लेंगे, राइट। तो स्टार्ट करते हैं। तो ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन क्या है वो पढ़ते हैं। Twenty women can complete a piece of work in seven days, ठीक है। जो ट्वेंटी वुमेन्स हैं वो एक पीस ऑफ वर्क को सेवन डेज़ में ख़त्म कर देती हैं। If eight more women can are put on job in how many days the work will be completed, ठीक है। आपको बोला है कि ट्वेंटी वुमेन्स हैं और ये ट्वेंटी वुमेन्स जो है वो सेवन डेज़ में काम ख़त्म कर देती हैं। अब पूछा है कि एट मोर वुमेन्स अगर डाली जाएं तो टोटल कितनी, ट्वेंटी एट, तो ये कितने दिनों में काम ख़त्म करेगी। अब काम ख़त्म ये कितने दिनों में करेगी ये हमें कब पता चलेगा, जब हमें पता चलेगा कि काम कितना है, राइट। अभी तक अब हम एलसीएम मेथड से निकालते थे, बट यहाँ पर हम सीखेंगे कुछ नया। अब वो क्या है, देखो भाई, अगर बीस औरतें मिल के सात दिन में काम ख़त्म करती हैं तो विच मीन्स कि आपका टोटल काम कितना होगा, twenty into seventy seven, because बीस औरतें सात दिन तक काम कर रही हैं, तो काम बीस औरतें अगर सात दिन तक काम कर रही है तो ट्वेंटी इंटू सेवन हम मानेंगे कि वो काम है इतना यूनिट्स प्रोड्यूस करना, ठीक है, जस्ट बिकॉज हम काम को मेजर नहीं कर सकते हैं, हम यूनिट्स में उनको मेजर कर सकते हैं, ठीक है। अगर एक औरत ने पाँच यूनिट्स बनाए तो इट मीन्स आपका काम है पाँच यूनिट प्रोड्यूस करना। तो हमें वर्क के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी है तो हम अज्यूम करेंगे बीस औरतें अगर सात दिन तक काम खत्म करती हैं तो हमारा जो टोटल काम है वो कितना है, twenty into seven which is one hundred and fourteen units. To produce one hundred and fourteen forty units, that is your work, right. अब ये हमारा टोटल काम है। अब हमसे बोला है कि ठीक है, आठ और अगर हम औरतें उनमें जोड़ दें तो ट्वेंटी प्लस एट और जोड़ दें तो ट्वेंटी एट अगर वुमेन साथ में मिलके काम ख़त्म करेंगी तो वो कितने दिन में करेंगी, तो वो करेंगी पाँच दिन में। कुछ डिफ़िकल्ट नहीं था इसमें, आपको बस ये चीज़ समझनी है कि जब भी आपको जैसे प्रीवियसली हमने क्वेश्चंस करे थे उस मेथड में अगर आपको नहीं दिया है तो आपको क्या करना है, टोटल वर्क को निकालना है, ठीक है। अब हम इस टाइप के क्वेश्चंस करेंगे तो आपको समझ आ जाएगा कि कहाँ पर आपको काम और मतलब जितने भी मेंस दिए हैं और इतने जितने डेज़ के उनके काम दिए हैं उनको करना है। अभी तक हमने ऐसा क्यों नहीं करा, ठीक है। अगर आपके मन में एक क्वेश्चन आता है तो अच्छा क्वेश्चन है कि अभी तक हमने ऐसा क्यों नहीं करा, तो इसका रीज़न ये है कि अभी तक हमसे एक ही आदमी बोलते थे कि ए जो है वो दस दिन में काम ख़त्म करता है और बी जो है वो पाँच दिन में काम ख़त्म करता है। ये हमसे यही नहीं बोला था कि ए अब यहाँ पर एक ही है। अगर हमसे बोलते पाँच, पाँच मेंस हैं और पाँच मेंस आपके दस दिन में काम ख़त्म करते हैं तब हम निकालेंगे फाइव इंटू टेन। बट अगर यहाँ पर सिर्फ एक की बात कर रहे हैं कि एक ए है और एक बी है तो हम कैसे निकालें, इसीलिए हम वहाँ पर एल सी एम लेते थे। तो ये चीज़ क्लियर हुई। तो ट्वेंटी नाइन्थ का आंसर क्या है, ट्वेंटी नाइन्थ का आंसर है आपका फाइव डेज, राइट। चीज़ समझ आई। नेक्स्ट देखते हैं, twelve mens can do a piece of work in twenty four days, ठीक है। अब यहाँ पर आदमियों के बारे में बात हो रही है कि ट्वेल्व मेंस जो हैं वो आपका काम ख़त्म करते हैं ट्वेंटी फोर डेज़ में, ठीक है। In how many days are needed to complete the work if eight mens do the work, यानी कि ठीक है, आपसे बोला है कि भाई बारह मेंस, बारह आदमी चौबीस दिन में काम ख़त्म करते हैं तो आठ आदमी कितने दिन में काम ख़त्म करेंगे। कुछ डिफ़िकल्ट नहीं है भाई। देखो छोटे छोटे स्टेप्स है ना, वहीं से आप सीखोगे कि how to increase your speed, how to increase the speed of calculation. अब कैसे भाई, आप ये मत करना कि twenty twelve into twenty four करो, पहले ये चीज़ निकाल दी, उसके बाद जो आंसर आया उसको डिवाइडेड बाय एट करो। क्यों करनी है इतनी मेहनत, एंड में आपको करना क्या है भाई, बारह आदमी चौबीस दिन तक काम ख़त्म करते हैं तो टोटल काम होगा कितना, ये चीज़ समझ आए कि twelve into twenty four that will be your total work, right. अगर this is your total work तो how many days will required for eight mens to do the work. आठ आदमी कितना दिन लेंगे काम ख़त्म करने में, उसको आठ से डिवाइड कर दो।
ईजी था, समझ आई ये चीज़। अब मैंने इसको इंटू इसीलिए नहीं करा क्योंकि मुझे क्या करना है, अपनी कैलकुलेशन को फास्ट करना है। तो भाई जब मुझे इसको इंटू करके एट से डिवाइड करना है तो मैं डायरेक्टली कर दूँ ना, एट वन ज़ा एंड थ्री ज़ा, तो आंसर will be your thirty six. क्यों मैं इतना बड़ा नंबर बनाऊँ twelve into twenty four and then after I divide eight by that number, ठीक है। तो उससे क्या होगा, आपकी कैलकुलेशन थोड़ी सी स्लो हो जाएगी और कुछ नहीं होगा ज़्यादा, ठीक है। तो ये चीज़ समझ आई। अब इसी कॉन्सेप्ट से हम और क्वेश्चन करेंगे तो आपको समझ आ जाएगा अच्छे से, राइट। नेक्स्ट है आपका एट ट्वेंटी मेंस। अब यहाँ पर ये है आपका थर्टी वन क्वेश्चन, राइट। तो twenty men can cut thirty trees in four hours, ठीक है। अब यहाँ पर घंटे भी आ गए हैं, काम भी आ गया है, घंटे भी आ गए हैं, मेंस भी आ गए। तो यहाँ पर हमारे पास तीन चीज़ें क्या क्या है, एक तो मेन है, एक टाइम है और एक वर्क है। अभी तक हमारे पास सिर्फ मैन और टाइम था और इन दोनों को इंटू करके हम क्या निकालते हैं, हम निकालते हैं कि हमारे पास वर्क कितना है। हमेशा ये चीज़ अपने माइंड में रखना कि मैन इंटू टाइम, यानी कि जितने लोग वो काम कर रहे हैं और जितने दिन में वो काम कर रहे हैं, उन दोनों को इंटू कर दो तो आपके पास आ जाएगा कि वो काम एक्चुअल में है कितना, ठीक है। तो अभी तक हम क्या करते थे, we use to do men into time to find the work, right. अब अगर हमारे पास वर्क आ गया है तो ये जो वर्क है ये क्यों दिया है, मतलब ये जो वर्क यानी कि thirty to produce thirty three tree trees, suppose your work is to produce thirty trees, I know कि ये वो एक वैसा काम नहीं है, बट सपोज करो चलो वर्क थर्टी थ्री ट्रीज़ को प्रोड्यूस करने के अलावा हम लेते हैं थर्टी चेयर्स को प्रोड्यूस करना है, दैट इज़ योर वर्क. अब यहाँ पर आपका काम निकल गया, यहाँ पर आपसे बोला है थर्टी, तो ये है। अब ये वर्क का करना क्या है तो वो हम देखेंगे आगे क्वेश्चन में, ठीक है। ये चीज़ समझ आ गई कि यहाँ पर हमें तीन चीज़ दी है, मैन, टाइम और वर्क। मैन और टाइम को अगर हम देखेंगे तो मैन और टाइम इंटू करके क्या बनता है, हमारा वर्क बनता है। अब ये वर्क हमारा किस चीज़ के लिए काम आता है वो देखते हैं, राइट। इतनी चीज़ क्लियर है। आप क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्वेश्चन में है क्या, अभी तक हमने कितने कर लिए हैं, एक मिनट इसको इरेज कर दूँ। अब है कि twenty mens can cut thirty trees in four hours, बीस आदमी चार घंटे का काम करते हैं, दैट इज़ योर वर्क. ये चीज़ नहीं भूलनी है कि हमेशा आदमी या औरत जो भी दिया होगा, सपोज़ जो भी पर्सन दिया होगा इनटू अगर हम टाइम करेंगे जितना घंटा या जितने दिन वो काम करता है, that will be your complete work, right. तो twenty mens can cut thirty trees in four hours, कि बीस आदमी चार घंटे काम करते हैं थर्टी ट्रीज़ काटने के लिए। तो यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो ट्वेंटी इंटू फोर्टी तो हमारा आ जाएगा टोटल वर्क, राइट। तो फोर्टी जो थर्टी ट्रीज़ दिए हैं तो ये किस लिए दिया है, ये दिया है कि भाई आपको एक ट्री काटने में कितना टाइम लगता है।
ये ट्री, ये इंफॉर्मेशन ही इसलिए दी है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे कि टोटल वर्क जो हमारा है उसको डिवाइड कर देंगे हम total numbers, total number of trees से, ठीक है। अब इसका रिजल्ट क्या होगा कि हमें एक ट्री को कट करने में कितना टाइम लगता है, राइट। अब देखते हैं आगे क्वेश्चन में क्या दिया है। If four man leaves the job, यानी कि चार मैन अगर अपना काम छोड़ देते हैं, out of twenty mens four man leave the job, that means remaining mens are sixteen mens, right. How many trees will cut in twelve hours, बारह घंटे में वो कितना ट्रीज़ काटेंगे। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ एनालाइज करना है इस क्वेश्चन में कि एफिशिएंसी के बारे में बात कुछ नहीं हुई है, ठीक है, एफिशिएंसी के बारे में बात नहीं हुई, तो हम ये लेके चलेंगे कि एफिशिएंसी सबकी सेम है। अब एफिशिएंसी से क्या मतलब हुआ कि भाई जितना एक आदमी अगर चार घंटे में एक ट्री बनाता है या एक चेयर बनाता है, तो यहाँ पर जो ये जो सिक्सटीन मेंस है ना, यहाँ के जो ट्वेंटी मेंस है, सपोज़ यहाँ के जो ट्वेंटी मेंस हैं, अगर वो चार घंटे में एक ट्री बनाते हैं, तो ये वाला जो मतलब ये out of that twenty mens अगर एक मैन की बात करें तो वो चार घंटे में अगर एक ट्री बनाता है, तो यहाँ पर जो सिक्सटीन मेंस है ना, उसका कोई भी मैन उठाओगे तो उसकी एफिशिएंसी इतनी है, दैट मीन्स कि वो भी चार घंटे में एक ट्री प्रोड्यूस करेगा। इसका मतलब ये है, यानी कि दोनों का काम करने की क्षमता, काम करने की जो दोनों की क्षमता है, दोनों कैटेगरी के मेंस की, वो सेम है, राइट। तो ये चीज़ क्लियर हुई। तो यहाँ से अब हमें बोला है कि how many trees will cut in twelve hours, यानी कि सोलह मैन बारह घंटे तक काम करेंगे तो वो कितने ट्रीज़ प्रोड्यूस करेंगे। तो हमें क्या करना है भाई, एफिशिएंसी सेम है ना, यानी कि ये अगर एक ट्री जितने घंटे में प्रोड्यूस करेगा, ये वाला जो सिक्सटीन मेंस है वो वाले भी एक ट्री उतने घंटे में ही प्रोड्यूस करेंगे ना। तो यहाँ पर हमें क्वेश्चन सॉल्व ऐसे ही करना था, राइट। यहाँ पर हमें क्वेश्चन सॉल्व ऐसे ही करना था। कैसे, ट्वेंटी मेंस फोर घंटे में जितने ट्री, यानी कि टोटल अमाउंट ऑफ वर्क उन्होंने इतना करा, क्यों करा, थर्टी ट्रीज़ को प्रोड्यूस करने में, तो एक घंटे में जितना ट्रीज़ प्रोड्यूस करेंगे वो यहाँ से हमारे पास आ जाएगा, यानी कि उनकी एफिशिएंसी आ जाएगी इन शॉर्ट, राइट। तो अब वही बात हम यहाँ करते हैं कि वही मैन में चार कम हो गए हैं, यानी कि सिक्सटीन मेंस हैं, बारह घंटे तक काम ख़त्म करते हैं, तो ये जो टोटल काम है वो कितने ट्रीज़ प्रोड्यूस करने के लिए है। आगे चीज़ समझिए, ठीक है, ये चीज़ समझ आ गई, क्लियर है ना। तो अब कुछ नहीं करना है, अब इसको सॉल्व करना है। ज़ीरो से ज़ीरो कट करा, फोर टू ज़ा एट और एट टू ज़ा सिक्सटीन, राइट। तो x equals to what, twelve into two twenty four and twenty four into three is what, twenty four into three is what, seventy two. तो सेवेंटी टू ट्रीज प्रोड्यूस करेंगे, सॉरी कट करेंगे, right. Twenty seventy two trees cut करेंगे सोलह मैन बारह घंटे तक अगर काम करे तो। ये चीज़ क्लियर है, क्वेश्चन इजी था। नेक्स्ट देखते हैं, ये चीज़ समझनी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि जो मेंस है और टाइम यानी कि पर्सन इनटू टाइम करेंगे तो हमारे पास हमेशा क्या आएगा, हमारे पास हमेशा आएगा टोटल अमाउंट ऑफ वर्क। अब ये टाइम वो फिर बाइफिकेट कर सकते हैं कैसे, आवर्स लिख दिया और डेज लिख दिया, तो फिर भी हमें men's into hours into days करना है। टाइम मतलब ये whole, this whole thing denotes time कि आवर्स भी टाइम में ही आता है ना और डेज भी टाइम में ही आता है। तो मेन में अगर आप आवर और डेज इंटू करोगे तो आपके पास आएगा टोटल अमाउंट ऑफ वर्क। ठीक है, ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Forty men can build a wall in twenty, sorry, forty men can build a wall twenty metre long in twelve days, यानी कि चालीस मैन जो मिलके वो बारह दिन तक काम करते हैं। That is your total amount of work. उसके बाद आपको क्या करना है, बा-, two hundred metre long wall बनाने के लिए, तो आपके पास आ जाएगा एक मीटर वॉल बनाने में कितनी टाइम लगती है, कितनी एफिशिएंसी है इनकी। ठीक है, what will be the number of days of thirty mens similar, but यहाँ पर क्या है, नीचे आपको क्या रखना है, थ्री हंड्रेड मीटर रखना है। तो ये वाला क्वेश्चन मैं नहीं कराऊंगी, ये आप खुद करोगे। इसमें सेम है जैसे ऊपर करना है ना, सेम वही चीज़ रखनी है, वही डेटा रखना है आपको। तो नेक्स्ट हम क्वेश्चन देखते हैं, बट इन केस अगर आपको आंसर मिल जाता है और आपको आंसर चेक करना है तो आंसर बता देती हूँ, इसका है A option, that is thirty two. Okay, so next देखते हैं। If M man working M hour per day, ठीक है, अब यहाँ पर आपको डेटा के बदले एम अल्फ़ाबेट दे रखा है। अब ये क्वेश्चन कैसे करेंगे, सेम चीज़ है, अगर ऊपर जितना अभी तक सिखाया है ये कॉन्सेप्ट अगर क्लियर है तो आपको कोई क्वेश्चन इस टाइप के करने में डिफ़िकल्टी नहीं आएगी। अब यहाँ पर बोला है एटीन मैन एम आर तक करते हैं एम यूनिट्स प्रोड्यूस करने के लिए एम डेज तक। तो मैंने क्या बताया भाई, मैन इनटू टाइम, अब टाइम में आवर्स भी आएगा तो यहाँ पर कितने आवर्स है, एम आवर्स है, और डेज भी आएगा तो कितने डेज हैं, एम डेज हैं। डिवाइड क्या करना है, डिवाइड किससे करना है, आई मीन डिवाइड करना है एम से, बिकॉज क्या करा है उन्होंने, एम यूनिट प्रोड्यूस करे हैं। एफिशिएंसी आ जाएगी, तो यहाँ से हमारी एफिशिएंसी आ जाएगी, तो कैंसिल जो हो रहा है उसको कैंसिल आउट कर देते हैं, एम से एम कट हो गया, तो यहाँ पर हमारा आया एम स्क्वायर। ये चीज़ क्लियर है, यहाँ की हमारी एफिशिएंसी आ गई एम स्क्वायर। अब इज इक्वल टू के इस पार देखते हैं क्या दिया है। ओके, तो अब दिया है कि the then N men's work N day, यानी कि अगर वही एन मेन एन घंटे के लिए एन डेज तक N men N hour per day करेंगे एन डेज के लिए, तो कितना उनको यूनिट्स प्रोड्यूस होगा। यहाँ पर भी सेम है, एन मैन एन आवर्स और N days divided by X. अब ये एक्स निकालना है कितना यूनिट प्रोड्यूस होगा, तो ये एक्स कैसे निकालोगे, एक्स को उधर ले गए और एम को इधर ले आए, क्या आएगा N cube equals sorry divided by M square, that is your answer.
ठीक है, यही आंसर है और ये कहाँ पर है? ऑप्शन ए में। ये चीज़ क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं थर्टी फोर। अब इस क्वेश्चन में भी सेम वही है, twenty men complete one third of work in twenty days. यहाँ बोला है बीस जो आदमी है वो वन थर्ड काम करते हैं ट्वेंटी डेज़ में। ठीक है, बीस आदमी वन थर्ड काम करते हैं ट्वेंटी डेज़ में। तो अब ये मत करना कि टोटल अमाउंट ऑफ वर्क होगा आपका फोर हंड्रेड, ये गलत होगा। अब ये गलत क्यों होगा? क्योंकि यहाँ पर वन थर्ड ही काम दिया है। पहले आप पूरा काम की एफिशि-, पूरे काम की एफिशिएंसी निकालोगे ना, यहाँ पर बोला है twenty one, twenty men's one third काम करते हैं ट्वेंटी डेज़ में, तो वही ट्वेंटी मेंस पूरा काम कितने करेंगे, कितने डेज़ में करेंगे, वहाँ से आपका टोटल अमाउंट ऑफ वर्क निकलेगा, राइट। तो कैसे निकलेगा ये थ्री को इधर ले जाएंगे तो पूरा पूरा काम जो है वो निकल जाएगा, क्योंकि ट्वेंटी डेज़ तो वन थर्ड काम करने में लगेगा, तो पूरा काम करने के लिए कितना डेज़ लगेगा, वो लगेगा आपका सिक्सटी डेज़। अब ये मेन और डेज़ इन दोनों को इंटू करोगे तो आपका टोटल अमाउंट ऑफ वर्क निकलेगा। ये चीज़ क्लियर है। तो टोटल अमाउंट ऑफ वर्क कितना है आपका ट्वेल्व हंड्रेड, जिसमें से सॉरी ट्वेल्व हंड्रेड, हाँ ट्वेल्व हंड्रेड है, जिसमें से उन्होंने ट्वेंटी ऑलरेडी कर लिया है, राइट, जिसमें से ट्वेंटी कर लिया है। अब ट्वेंटी कैसे करा है, ट्वेंटी उन्होंने बताया है कि वन थर्ड काम ट्वेंटी डेज़ का कर लिया है, काम नहीं बताया, ट्वेंटी डेज़ का कर लिया है। तो डेज़ से काम में कैसे बनाओगे आप, वही ट्वेंटी मैन ट्वेंटी डेज़ के लिए काम कर, ट्वेंटी डेज़ का काम करा है तो कितना काम करा है, फोर हंड्रेड काम करा है। ये चीज़ क्लियर हुई, ये चीज़ क्लियर है भाई। ट्वेंटी मेंस हैं, उन्होंने ट्वेंटी डेज़ का काम पूरा कर लिया है। रुको अभी समझाती हूँ। आपसे बोला है ट्वेंटी मैन है, उन्होंने ट्वेंटी डेज़ का काम ख़त्म कर लिया है। दैट मीन्स उन्होंने काम कितना ख़त्म करा है, twenty man into twenty days which is four hundred, यानी कि इतना काम उन्होंने ख़त्म कर लिया है। But this work is only one third of the whole work, ठीक है, ये सिर्फ वन थर्ड है। अब आपकी मर्ज़ी है कि आप यहाँ से पहले वन थर्ड को, ये डेज़ को कन्वर्ट कर लो, पूरा कितना डेज़ लगेगा, जैसे अभी करा मैंने कि सिक्सटी डेज़ लगा, फिर उसमें से सिक्सटी इंटू ट्वेंटी करो, या फिर आप डायरेक्ट वर्क को भी कर सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पहले निकाल दिया उन्होंने कितना काम करा है, उन्होंने फोर हंड्रेड करा है, ये वन थर्ड काम है, तो पूरा काम कितना होगा, ट्वेल्व होगा। ट्वेल्व में से उन्होंने कितना कर दिया, फोर, तो बचा कितना है, एट हंड्रेड यूनिट्स प्रोड्यूस करना बचा है, ठीक है, एट हंड्रेड बचा है। अब आगे क्या बोला है, अब इतना याद है ना आपको कि एट हंड्रेड आपका काम बचा है, ठीक है। आगे का क्वेश्चन देखते हैं।
आगे बोला था कि ट्वेंटी मोड, अच्छा how many more men should be employed to finish the rest of the work in twenty five days. Twenty five days में ये काम ख़त्म करना है, ठीक है। कितने डेज़ में काम ख़त्म करना है? ट्वेंटी फाइव डेज़ में काम ख़त्म करना है। तो कितने मेंस लगेंगे भाई? अगर आप टोटल वर्क को टोटल नंबर ऑफ डेज़ से डिवाइड करो तो आपके पास क्या आ रहा है, आपके पास क्या आएगा? Twenty five into twenty five, एक minute, seventy five three, and यहाँ पर आपका आएगा थर्टी टू, यानी कि ये आपको काम थर्टी टू मेंस लगेंगे तब जाके आपका कंप्लीट होगा ट्वेंटी फाइव डेज़ में। ये चीज़ क्लियर है, ठीक है। थर्टी टू मेंस लगेंगे, बट इसमें से ट्वेंटी तो हमारे पास है ऑलरेडी, हमें ज़रूरत कितनी है? ट्वेल्व मेंस की है, विच इज़ ऑप्शन बी। ये चीज़ क्लियर है। पहले आपने क्या करा, वन थर्ड काम ट्वेंटी डेज़ में है तो टोटल अमाउंट ऑफ वर्क उन्होंने कितना कंप्लीट कर लिया था, तो टोटल अमाउंट ऑफ वर्क उन्होंने कर लिया था फोर हंड्रेड यूनिट्स प्रोड्यूस करना। अगर four hundred is your one third काम तो टोटल पूरा होल काम कितना है, ट्वेल्व ट्वेल्व हंड्रेड है पूरा काम, जिसमें से अब रह गया है एट हंड्रेड काम। एट हंड्रेड काम को ट्वेंटी फाइव डेज़ में कंप्लीट करना है तो eight hundred divided by twenty five days which means कि थर्टी टू मेंस लगेंगे उस काम को कंप्लीट करने में, जिसमें से twenty mens we have and twelve mens और twelve mens are the number of mens which will needed. Okay, ये था आपका twenty thirty fourth question. Thirty fifth अब देखते हैं कि यहाँ तक क्लियर है सभी को। नेक्स्ट देखते हैं fifteen mens can complete a work in sixteen days. ठीक है, पंद्रह मैन काम कंप्लीट करते हैं सोलह दिन में, तो total number, total amount of work आ गया आपके पास। Twenty four mens are employed then the time required to complete the work. अगर ट्वेंटी फोर मेंस लगाएं हम उस काम को करने में तो फिर कितने दिन में होगा काम, तो फिर कितने दिन में काम होगा, राइट। ये क्वेश्चन है, तो ठीक है भाई आ जाएगा हमारा आंसर। इसमें तो कुछ करना ही नहीं है, कुछ भी नहीं करना इसमें, हमें बस कैंसिल करना है टू से, तो आपके पास आ जाएगा fifteen, five into two, that means आपको क्या होगा, आपका आंसर क्या आएगा, क्वेश्चन में पूछा गया था, एक मिनट, तो आपका आंसर होगा टेन डेज, राइट। क्लियर है? नहीं सॉरी, ट्वेल्व टेन मेंस करते करते क्वेश्चन ही भूल गए। टेन मेंस हमें, एक मिनट, थर्टी फाइव है ना, हाँ sorry ten days, okay I am so sorry, ten days. आपसे देखो बोला था पंद्रह मैन है, सोलह दिन में वो काम ख़त्म करते हैं, तो टोटल अमाउंट ऑफ ये आ गया हमारा वर्क। आफ्टर दैट बोला कि अगर ट्वेंटी फोर मेंस हम यूज़ करें यही काम करने के लिए तो हमारे पास कितने नंबर ऑफ डेज़ हमें लगेंगे काम करने के लिए, तो ये कैंसिल आउट हो गया आया टेन, तो आंसर आया आपका टेन डेज़ हमें लगेंगे to do this work by using twenty four mens, right. और ऑप्शन कौन सा सही है आपका, सी ऑप्शन। नेक्स्ट करते हैं, next is thirty six and thirty six question में क्या बोला है हमसे, थर्टी सिक्स में बोला है twenty workers working for five per day, यानी कि ट्वेंटी वर्कर्स है, वर्क कितने पाँच घंटे काम करते हैं एक दिन में, कंप्लीट करते हैं काम दस दिन में, ठीक है। तो मैंने क्या सिखाया था, number of mens into time. अब टाइम आप आवर्स भी लोगे और डेज भी लोगे, ये आ गया आपका टोटल अमाउंट ऑफ वर्क। उसके बाद बोला if twenty five workers are employed to work ten day ten hours, अगर ट्वेंटी फाइव वर्कर्स को आप एम्प्लॉय करो ताकि वो काम करे दस घंटे एक दिन में, तो आपको टोटल डेज कितने लगेंगे? इसमें कुछ है, इसमें कुछ है, सीधा आंसर आता है आपका फाइव डेज लगेंगे हमको काम करने में, which is option A B, right. Easy था। अगर आपको ये एक बार कॉन्सेप्ट समझ आ गया कि वर्क आपका क्या होता है, मैन इनटू टाइम, ये होता है आपका वर्क, तो आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अगर यही यही जो हमारा मैन इनटू टाइम है इसको डिवाइड कर दो वर्क को, तो आपको आ जाएगा कि एक यूनिट प्रोड्यूस करने में आपको कितना टाइम लगता है, एफिशिएंसी आ जाएगी इन शॉर्ट, राइट। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है thirty seven and that is a certain number of men can do a piece of work in eighty days, यानी कि एक सर्टेन नंबर ऑफ मेन है, उन्होंने बताया नहीं है कि कितना है, वो अगर काम करे तो अस्सी दिन में काम ख़त्म कर देते हैं। If their work, if they, if there were ten men less it could be finished in twenty days more, how many mens are there in study. यहाँ पर हमें बहुत कम इन्फॉर्मेशन दी है, उसके साथ हमें निकालना है। हमसे बोला है कि सर्टेन नंबर ऑफ मेन है, सपोज दैट इज़ एक्स, ठीक है, अगर एक्स मैन अस्सी दिन तक काम करे, this is your what, this is your total amount of work, तो हमारा काम जो है वो ख़त्म हो जाता है, ठीक है। अगर अस्सी डेज़ में एक्स मैन काम करे तो ये हमारा जो टोटल अमाउंट ऑफ वर्क है, अगर वही काम दस मैन कम करें, ठीक है, दस मैन कम करें, यानी कि ये जो हमारे मैन है इसमें से दस कम हो जाए तो हमें कितने डेज ज़्यादा लगेंगे, बीस, यानी कि पहले जो हमें अस्सी दिन लग रहे थे अब हमें लगेंगे सौ दिन। भाई अमाउंट ऑफ वर्क तो सेम है ना, अमाउंट ऑफ वर्क तो सेम है। भाई मैंने बोला कि टाइम इनटू मैन आपका होता है अमाउंट ऑफ वर्क, तो यहाँ पर जो अमाउंट ऑफ वर्क है वही यहाँ पर है, इसीलिए मैंने बीच में इक्वल्स टू का साइन डाला है। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, इक्वेशन सॉल्व करनी है, तो हंड्रेड माइनस एटी एक्स आ जाएगा आपका twenty x, which is your what equals to thousand, ये आएगा आपका fifty. Answer is what, answer is fifty. ये चीज़ समझ आई, बहुत ही ईजी है।
राइट। एक कॉन्सेप्ट समझने था बस, उसके बाद तो क्वेश्चन कुछ करना ही नहीं है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Next is 38 and a stock of food is enough for 240 mens for 48 days, यानी कि एक फूड का स्टॉक है जो कि 24 मेंस के लिए है 48 डेज तक के लिए। 24 मेंस उसको 48 डेज तक खा सकते हैं, इतना हमारे पास फूड है, यानी कि टोटल अमाउंट ऑफ फूड कितना होगा, इतना। भाई अगर 240 आदमी 48 डेज तक उसको खा सकते हैं तो अमाउंट ऑफ फूड इतना होगा, ठीक है। अब बोला है how long will same stock last for 160। अगर वहीं पर अगर हमारे पास आदमियों की संख्या बढ़ जाए, आदमियों की संख्या कम हो जाए कि 160 आदमी ही उस खाने को खाएंगे, तो वो कितने दिन तक चलेगा। कुछ करने की ज़रूरत नहीं थी इसमें, राइट, इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं थी, इसको बस कैंसिल करना है और ये आएगा आपका 72 डेज़ तक। क्या आएगा, 72 इज़ दी आंसर, राइट। तो इस वीडियो में इतना बहुत है। अब मैं आपको इसके आंसर्स दिखा देती हूँ। ये रहे इसके आंसर्स, ठीक है। अगर आपको बुक के सॉल्यूशंस देखने हैं तो इसके लिए मैंने लास्ट में ये आंसर्स दिखा दिया आपको, ठीक है। ये यहाँ तक अभी तक हमने कर लिया है, कहाँ तक करा है, 38 तक करा है, राइट। इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो thank you so much guys for watching my video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना मत भूलना और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना। And for more such videos please subscribe my channel. Thank you so much.